हेलो, जय हिंद फ्रेंड्स, आप सभी का फिजिकल एजुकेशन फिजा में welcome है, जो आपको फिजिकल एजुकेशन की डायरेक्शन में बहुत ही आगे लेके जाएगा। तो आज का विचार देखते हैं, अपने कर्तव्य पर अटल रहने वाला ही सफल होता है। आप सभी ने अपनी अपनी, आप सभी लोगों ने अपनी अपनी मंजिल बनाई होगी, तो उस पर अटल रहिए और निश्चित रूप से सफलता एक दिन मिलेगी और आप सभी लोग अपने अपने मुकाम पे ज़रूर पहुंचेंगे। तो अपने कर्तव्य पे अटल रहिए। तो चलिए आज की स्टार्ट करते हैं क्लास। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट, किस विकास के लिए अंतराल प्रशिक्षण का उपयोग किया जाता है? तो इसका जो राइट आंसर है D is a right answer. किसके लिए? सहन शक्ति के लिए, मीन्स इंडोरेंस के लिए, इंडोरेंस के विकास के लिए इंटरवल ट्रेनिंग का यूज किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, वेरी इंपॉर्टेंट सीरीज दोस्तों। निम्नलिखित में से कौन सा खेल का सिद्धांत थ्योरी नहीं है? कौन सा पूछा है नहीं है, तो कौन सा नहीं है? इसका जो राइट आंसर है साइको फिजिकल थ्योरी, ये कोई सिद्धांत नहीं है। बाकी तीनों ऑप्शन राइट हैं। साइको एनालिटिक थ्योरी ये भी सिद्धांत है, सोशल कॉन्टैक्ट थ्योरी ये भी सिद्धांत है, और कैथेटिक थ्योरी ये भी एक सिद्धांत है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, वेरी इंपॉर्टेंट सीरीज है। एथलेटिक्स ट्रैक इवेंट में लाइनों की चौड़ाई क्या है? तो जो एथलेटिक्स ट्रैक में होता है, ट्रैक होता है, उसमें जो चौड़ाई, उसकी कितनी चौड़ाई होती है, तो कितने सेंटीमीटर होती है? Option number A is right answer, five centimetre होती है। और लाइनों, ये जो लाइन होती है इसको पूछा गया है, इसको पूछा गया है, तो ये होती है फाइव सेंटीमीटर होती है। और अगर इसके बीच की डिस्टेंस पूछ दिया जाए चौड़ाई कितनी होती है, तो वन पॉइंट टू टू से वन पॉइंट टू फाइव सेंटीमीटर होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, ऑफर्ड युवा फिटनेस परीक्षण मापने के लिए है, तो जो ऑफर यूथ फिटनेस टेस्ट है ये परीक्षण मापने के लिए, तो क्या मापने के लिए? मोटर फिटनेस मापने के लिए होता है। Next question, very important series दोस्तों, सभी क्वेश्चन किसी न किसी एग्जाम में आए हुए हैं। निम्नलिखित में से कौन सा तरीका फिक्सचर डालने का नहीं है? तो इसमें कौन सा जो टेक्निक है जो फिक्सचर डालने की नहीं है, तो कौन सी नहीं है? सर्कुलर मेथड एक कोई टेक्निक नहीं हो, बाकी ये तीनों है, cycling, cyclic link method, tabular method and staircase method, ये तीनों होती हैं फिक्सचर डालने की। नेक्स्ट क्वेश्चन, तीन हज़ार मीटर स्टेपल चेस दौड़ में कितनी बाधाएँ पार करनी पड़ती है? तो तीन हज़ार जो मीटर स्टेपल चेस जो रन होती है उसमें कितने बाधाएँ पार पार करनी होती है? तो इसका जो राइट आंसर है answer number C is right answer, twenty eight plus seven. Twenty eight बाधा होती है और सेवन क्या होती है? जल बाधा होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा घटक स्वास्थ्य संबंधी शारीरिक क्षमता का नहीं है? स्वास्थ्य संबंधी शारीरिक क्षमता का नहीं है, तो कौन सा नहीं है? ये गति। बाकी तीनों ऑप्शन सही हैं। ए ताकत, बी लचीलापन और डी सहनशक्ति। ये तीनों क्या है? घटक हैं। और कौन सा घटक नहीं पूछा है तो option number C is right answer, गति। Next question, Y M C A college of physical education के पहले प्राचार्य कौन थे? तो कौन प्राचार्य थे Y M C A physical education college के? एच सी बक थे। नेक्स्ट क्वेश्चन, सार्जेंट जंप आंकता है, तो सार्जेंट जंप क्या मेजर करता है? तो ये मैं मेजर करता है पैरों की ताकत को मेजर करता है। विस्फोटक मतलब बहुत ही तेज, जितना ज़्यादा तुम, जितना आपके पास पावर है उसके साथ हम जंप करेंगे और देखते हैं कि देखेंगे कि आपके पैरों में कितना जंप है। सार्जेंट नंबर एक लाइन होगी होगा और यहाँ पे आपको खड़े होकर क्या होना है, पूरी फुल पावर के साथ जंप करना होता है। कितना आप मैक्सिमम दूरी अचीव करते हैं, खड़े खड़े, रनिंग नहीं करना है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा उपकरण ऊंचाई को मेजर करता है? तो कौन सा उपकरण है जो क्या करता है, हाइट को मेजर करता है? तो जो हाइट को मेजर करता है वो स्टेडियोमीटर से मेजर करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, राउंड रॉबिन संबंधित है, तो राउंड रॉबिन जो टूर्नामेंट है वो किससे संबंधित है? ये लीग टूर्नामेंट से संबंधित है। नेक्स्ट क्वेश्चन, शब्द फ्यूजीफॉर्म किससे संबंधित है? तो जो फ्यूजीफॉर्म जो वर्ड है ये किससे संबंधित है? ये चिकनी मांसपेशियों से रिलेटेड है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा हॉकी खेल से संबंधित नहीं है? तो जो ऑप्शन दिया गया है इसमें कौन सा हॉकी खेल से संबंधित नहीं है? ये ऑफ साइड नहीं संबंधित है। ऑफ साइड किस में होता है? फुटबॉल में होता है। किस में होता है? फुटबॉल में होता है।
बाकी तीनों रिलेटेड है, bully, free hit and penalty corner, ये किससे संबंधित हैं? ये हॉकी से संबंधित हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, डब्ल्यूबीसी का मुख्य कारण है, तो जो डब्ल्यूबीसी होता है उसका मेन कारण क्या होता है? जीवाणु के, के खिलाफ लड़ाई लड़ना, रोगों के प्रति क्या क्या करना है? लड़ना होता है। Option number D is right answer. Next question, क्रियाशील शक्ति को कहा जाता है, जो क्रियाशील शक्ति उसको क्या कहा जाता है? उसको कहा जाता है आइसोटोनिक शक्ति कहा जाता है, आइसोटोनिक स्ट्रेंथ मतलब भार के साथ व्यायाम करना। नेक्स्ट क्वेश्चन, आइसो यहाँ पे क्वेश्चन था, भारत ने कितनी बार ओलंपिक में हॉकी में स्वर्ण पदक जीता था? तो ये क्वेश्चन ऊपर मतलब मिस हो गया है। भारत ने कितनी बार ओलंपिक में हॉकी में स्वर्ण पदक जीता था? तो कितनी बार जीता था? टोटल आठ बार जीता था। और लास्ट टाइम कब ओलंपिक में जीता था गोल्ड? वो था उन्नीस सौ अस्सी में लास्ट टाइम जीता था, मास्को में जीता था। नेक्स्ट क्वेश्चन, ओलंपिक झंडा सर्वप्रथम फहराया गया, तो ओलंपिक झंडा जो सर्वप्रथम कहाँ पे फैला फहराया गया था? तो फहराया गया था एंटवर्प में, नाइनटीन ट्वेंटी में फहराया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, एक राउंड रॉबिन प्रतियोगिता जिसमें आठ टीमें भाग ले रही हैं, कितने चक्र खेले जाएंगे? तो टोटल कितने, कितने राउंड खेले जाएंगे? तो टोटल खेले जाएंगे सेवन राउंड खेले जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन, अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति का मुख्यालय कहाँ स्थित है? तो जो इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी उसका कहाँ पे मुख्यालय स्थित है? तो इसका जो राइट आंसर है answer number C is right answer, Switzerland. Next question, विस्फोटक शक्ति का संबंध है, तो जो विस्फोटक शक्ति उसका संबंध किससे है? प्रतिरोध के विरुद्ध गति करना। जब भी कोई भी कार्य कर रहे हैं, क्या बोलते हैं, नहीं हो रहा, तो उसके प्रतिरोध के विरुद्ध हमें करना है पूरे स्ट्रेंथ के साथ। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा पुरस्कार उत्तर प्रदेश शासन द्वारा खिलाड़ी को दिया जाता है? उत्तर प्रदेश शासन के द्वारा किसको खिलाड़ियों को दिया जाता है? तो कौन सा पुरस्कार है? ये लक्ष्मण अवार्ड है जो दिया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, किसी व्यक्ति की मानसिक आयु प्रायः पता लगाई जाती है, तो किससे पता लगाई जाती है? मनोवैज्ञानिक परीक्षण के द्वारा किसी व्यक्ति की मानसिक आयु का पता लगाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, परीक्षण एवं त्रुटि सिद्धांत किसके द्वारा प्रस्तावित किया गया था? तो जो ट्रायल एंड एरर का सिद्धांत है वो किसके द्वारा प्रस्तावित किया गया था? तो प्रस्तावित किया गया था थॉर्नडाइक के द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन, मनोविज्ञान को शारीरिक शिक्षा के छात्र को सिखाया जाता है क्योंकि यह व्यवहार से संबंधित है। मनोविज्ञान को शारीरिक शिक्षा के छात्र को सिखाया जाता है, क्यों सिखाया जाता है? क्योंकि ये व्यवहार को हमेशा क्या करती है, चेंज करती है Physical Education. क्योंकि जब भी हम गेम खेलते हैं उसमें 10 लोग, 12 लोग, 15 लोग, 11 लोग होते हैं, तो जो वो हमारे क्या बोलते हैं, बिहेवियर को चेंज करती है खेल खेल में, क्योंकि खेल में झगड़े भी होते हैं, हर एक चीज़ होता है, सब कुछ होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से कौन सा मस्तिष्क का भाग नहीं है? तो इसमें कौन सा मस्तिष्क भाग नहीं है? एंड्रॉयड। एंड्रॉयड क्या है? मस्तिष्क का क्या है? ये पार्ट नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन, मोटापे से संबंधित हो नहीं होता है, तो इसमें कौन सा मोटापे से संबंधित नहीं होता है? तो ये संबंधित नहीं होता है कैंसर, मोटापे से कैंसर उत्पन्न नहीं होता है। बाकी बांझपन होता है जो विटामिन ई की कमी के कारण होता है, और मधुमेह ये भी होता है, इस्केमिक हार्ट डिजीज ये भी होता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रतियोगिता पूर्व के आहार में अधिकता होना चाहिए। तो जो प्रतियोगिता होती है हमारी, उसके पहले हमारा जो आहार उसमें किस चीज़ की अधिकता होना, होनी चाहिए? तो वो होनी चाहिए कार्बोहाइड्रेट की, क्योंकि सबसे पहले कार्बोहाइड्रेट ही टूटता है, टूटता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, मनुष्य के शरीर में सबसे लंबी पेशी है, तो जो सबसे लंबी पेशी कौन सी होती है? साइटोरियस। ये साइटोरियस क्या होती है? सबसे लंबी पेशी होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, शरीर रचना विज्ञान के अंतर्गत अध्ययन किया जाता है, तो जो शरीर क्रिया विज्ञान है उसमें किसका हम एनालिसिस करते हैं, अध्ययन करते हैं? तो इसमें करते हैं मानव शरीर की संरचना का क्या करते हैं हम इसमें अध्ययन करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, रंगा स्वामी कप किस खेल से संबंधित है? तो रंगा स्वामी कप ये संबंधित है किससे? ये हॉकी से संबंधित है। तो वीडियो कैसी लगी दोस्तों, आप लोग ज़रूर एक बार लाइक करें और प्लीज़ अपने दोस्तों में शेयर करें, जिससे मुझे मोटिवेशन मिले। और यार एक लाइक तो बनता है। तो thanks for watching, bye bye.